असलाम उलीकुम प्यारे बच्चो क्या हाल चले आपका ठीक ठाक है आज हमने last question करना है अपनी exercise 1.1 का question है हमारे पास determine whether the given function is even or odd सबसे पहले है यह जानते है कि even function हमारे पास क्या होता है ऐसा function जिसमें हम x की जगाँ पे जब minus x देते हैं और हमारे पास function वो as it is आजए ऐसे function को even function करते है as अगर हमारे पास एक function है जिसकी value है x square plus 1 इसमें मैं अगर x की जगाँ पे minus x replace कर देती हूँ यहाँ पे भी x की जगाँ पे minus x square आजाएगा plus 1 आ गया minus x square you know that is equal to x square plus 1 यह तो वो ही function आ गया है जो हमारे पास given था it means अगर हमारे पास ऐसा function जिसमें x की जगाँ पे minus x replace किया जाए और हमारे पास as it is वो function आजाए ऐसे function को कहते हैं even function odd function हमारे पास क्या होता है अगर function में हम x की जगाँ पे जब minus x replace करते हैं तो हमारे पास minus f of x आजाए as अगर हमारे पास एक function है f of x is equal to x cube अगर मैं इसमें x की जगाँ पर अगर मैं माइनस x रख देती हूँ तो यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस x cube is equal to minus x cube लेकिन function तो था हमारे पास वो था हमारे पास x cube it means की value आ गई minus f of x ऐसे function को हम कहते हैं यह हमारे पास एक odd functions है